दिल्ली में आम आदमी पार्टी की जीत के उपरांत bageshwar में भी अन्ना हजारे आंदोलन से जुड़े कई कार्यकर्ताओं में इस जीत को लेकर काफी उत्साह है। अन्ना आंदोलन के समर्थकों व जन आंदोलनों से जुड़े कार्यकर्ताओं को उम्मीद है कि uttarakhand में भी आम आदमी पार्टी तीसरे विकल्प के रूप में उभर सकती है। इसी सिलसिले में सीसीएन ने आपके नेशनल काउंसिल के पूर्व सदस्य से बातचीत की। पेश है सीसीएन की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
CCN news channel पर स्टूडियो में आज हमारे साथ मौजूद है बातचीत करने के लिए आम आदमी पार्टी के फाउंडर मेंबर रहे नेशनल काउंसिल के सदस्य रमेश कृषक जी, जिनका बड़ा लंबा अपना एक सामाजिक जन आंदोलनों से जुड़ा हुआ अपना एक इतिहास रहा है। आज हम उनसे बातचीत करेंगे विभिन्न मुद्दों पर कि क्या वो अपनी राय रखते हैं। सर, आपका स्वागत है पहले तो हमारे चैनल पर।
हाँ, धन्यवाद।
जी, मैं सर ये जानना चाह रहा था कि हाल ही में एक देश की एक बड़ी राजनीतिक घटना हुई जिस पर आम आदमी पार्टी ने बड़ी जीत हासिल करी। पहले तो आप ये बताइए कि दिल्ली में जो आम आदमी की जीत है उसको आप किस रूप में देखते हैं?
मैं थोड़ा पीछे ले जाता हूँ क्योंकि आपने जिस तरीके से एक परिचय दिया है, ये बीस सौ बारह बीस सौ बारह में कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब दिल्ली में एक बड़ी महत्वपूर्ण बैठक होती है। उस बैठक का संचालन योगेंद्र यादव ने किया था। प्रशांत भूषण, अरविंद, ये सारे जो अभी टीम है, संजय सिंह हो गए, राय राय साहब हो गए, ये सब उसके अंदर थे, मंचासीन थे। हम देश भर से बुलाए गए करीब 300 लोग उस मीटिंग में आ, सामने वाली कुर्सियों में बैठे हुए थे। पूरी बातचीत के बाद ये तय हुआ, बहुत बहुत लंबी बातचीत के बाद ये तय हुआ कि जितने भी लोग हम अंदर हैं, मंच के सामने बैठे हैं, सब आम आदमी पार्टी नाम का जो अभी संगठन बना है, उसी दिन बना था, ये नाम आया था कि फाउंडर मेंबर हैं, क्योंकि आज ये सदस्य बना है। उसके अलावा सभी को नेशनल काउंसिल का मेंबर भी मान लिया गया था। नेशनल काउंसिल का मेंबर माने जाने के बाद जो पहली कार्रवाई हुई थी वो अरविंद केजरीवाल जी को राष्ट्रीय संयोजक बनाने की हुई थी, और उसके अलावा एक बोर्ड भी उस दिन गठित हुआ था। तो उस दिन जो सपना हम लोगों ने देखा था, सपना देखा था, वो देखा था नए भारत का सपना, एक ऐसे भारत का सपना जिसमें वो सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें जिसको लेकर लोगों में दुख था, करप्शन हो गया, लूट हो गया, एनार्किज्म हो गया और अधिनायकवाद हो गया, इन सारी चीज़ों के, के इतर के परे एक सुंदर सा राजनीतिक विकल्प हम देश को देंगे। ये उस दिन एक खूबसूरत सा सपना हम लोगों ने देखा था। उसके बाद पार्टी बनने के बाद पहला चुनाव दिल्ली में पार्टी जीती और सरकार पार्टी की बनी, लेकिन वो सहयोग की सरकार थी, congress का सहयोग था, वो जल्दी नहीं चल पाई। दूसरा चुनाव बहुत बड़े मतांतर से आम आदमी पार्टी सड़सठ सीटों में जीती है। तीसरा चुनाव अभी बहुत बड़े अंतर से जीतती है। इसके बीच में, ये तीसरे चुनाव के बीच में दो चुनाव और होते हैं। एक पंजाब में होता है। पंजाब में आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी पीछे रहती है और congress का वोट काटने की जगह बीजेपी और अकाली दल के वोट को कम करती है और अपनी कुछ सीटें वहाँ लाती है, सत्रह अठारह सीटें लाती है। गोवा में वो पूरी तरीके से जमींदोज होती है, लेकिन कहीं ना कहीं भाजपा को फायदा पहुंचाती है और congress को नुकसान पहुंचाती है।
मैं ये जानना चाह रहा था कि अभी आम आदमी पार्टी को जो बड़ी जीत, बड़ी सफलता हासिल हुई है, तो उसे आप किस रूप में देखते हैं?
एक बहुत मैंने जो बीच में आपसे कहा था कि पंजाब में आप हार जाते हैं, पंजाब में आप दूसरे नंबर पर रहते हैं, गोवा में हार जाते हैं, दिल्ली में आप जीत जाते हैं। लेकिन दिल्ली में कुछ ही समय पहले जो लोकसभा के चुनाव होते हैं, कुछ ही समय पहले उस चुनाव में अगर हम गौर से देखें तो वहाँ आम आदमी पार्टी, congress, भाजपा, भाजपा जीतती है, लेकिन congress को भी बहुत बड़ा वोट मिला होता है, आम आदमी पार्टी को भी वोट मिला होता है, ठीक है ना। लेकिन उसके बाद जब हम विधानसभा के चुनावों को देखते हैं तो सबसे बड़ी चीज़ तो दिल्ली पूर्ण राज्य नहीं है, इसलिए वहाँ congress आती है नहीं आती उसको बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ता है। बीजेपी ने वहाँ एक प्रेस्टीज का सवाल बना रखा था कि हम आएंगे, आ, लेकिन इधर इस बीच में मैंने आपसे जो पहले कहा था कि एक सुंदर सपना लोगों ने देखा था, लोगों ने भी देखा था हमारे साथ, आम आदमी पार्टी के साथ साथ, तो उस सपने में दो, दो, दो कदम पर केजरीवाल ने बहुत अच्छा काम किया, केजरीवाल की सरकार ने, आम आदमी पार्टी ने बहुत अच्छा काम किया। वो काम था एजुकेशन के सेक्टर में और हेल्थ के सेक्टर में। उसके अलावा जो लोगों के सर्टिफिकेट बनाना आदि आदि ऑनलाइन सर्विस था, उसमें भी बहुत सहयोग दिया, तो करप्शन कम होता हुआ लोगों ने देखा। और दूसरा, अभी दिल्ली में एक घटना घटी थी इससे पहले, आप शाहीन बाग देखा होगा। भारतीय जनता पार्टी ने पूरी कोशिश की थी, पूरी कोशिश की थी कि चुनाव को शाहीन बाग पर केंद्रित कर दिया जाए ताकि हम बड़े हिंदू वोट को अपने पक्ष में कर लेंगे, लेकिन वो उल्टा पासा पड़ा और शाहीन बाग का जो बारह परसेंट वोट था, मुसलमानों का जो बारह परसेंट वोट था दिल्ली में, वो कहाँ गया? वो सीधे सीधे अगर हम समीक्षक, समीक्षकों की माने तो वो आम आदमी पार्टी के पास आया, ठीक है ना।
कुल मिला के आम आदमी पार्टी की अपने आप में जीत, बड़ी जीत तो है ही है, आप इसको मानते हैं?
नहीं, आम आम आदमी पार्टी की बहुत बड़ी जीत है। ऐसे समय पर जब देश हाशिए में है, देश के राजनीतिक दल हाशिए में है, तो आम आदमी पार्टी पर जनता की उम्मीद दिल्ली में बहुत बड़ी जीत है।
खासकर तब जब वो सत्ता में हो, सत्ता में वापसी के लिए कर रही हो, तो अपने आप में वो बड़ी जीत।
नहीं, बहुत वही वही एक सिटिंग गवर्नमेंट, एक सिटिंग गवर्नमेंट दोबारा से उतनी ही ताकत से प्रवेश करती है, पुनर्जीवित होती है, उतनी ही ताकत से दोबारा सत्ता में आती है जितनी से वो पूर्व में आई हो, तो इसको हम इतिहास कहेंगे।
तो इस मामले में आप ये देखते हैं कि जैसे एक ट्रेंड बना हुआ था, राष्ट्रवाद के सामने सारे मुद्दे धराशायी हो रहे थे। दिल्ली में कि हमने ये देखा कि राष्ट्रवाद बनाम स्थानीय मुद्दे। तो इस लिहाज से ये कितनी बड़ी जीत आप देखते हैं? क्या इसका फिर इम्पैक्ट क्या अन्य राज्यों में, खासकर आप uttarakhand में चुनाव होने वाले हैं, दूसरे राज्यों में आप किस रूप में इसको देखते हैं?
नहीं, पिछली बार के चुनाव को आपको ध्यान देना होगा। पिछली बार जब दिल्ली पहुँचे, दिल्ली पहुँचने तक लगातार जीतती चली आ रही थी भाजपा। दिल्ली आके उसका जो अश्वमेघ रथ जो आप कह रहे थे वो रुक गया था। इस बार लगातार जगह जगह से हारती आई है भाजपा, लगातार। जो राष्ट्रवाद की बातें कर रहे थे वो प्रदेशों में नहीं चल रहा था, कतई नहीं चल रहा था, लगातार हारती हुई आ रही थी और यहाँ भी आके हार गई। जब वो पूरे देश में जीत रही थी और यहाँ आके हारी, और इस बार पूरे देश में हार रही थी तो यहाँ के भी हारी। हाँ, जहाँ तक सवाल है आगे के चुनावों का, बिहार में चुनाव होने, बिहार की स्थिति उत्तर प्रदेश से, दिल्ली से भिन्न है। देखिए, आपको ये मानना पड़ेगा आपको कि दिल्ली एक क्राउड है, बहुत बड़ी भीड़ है, जिसको हम शहरी सभ्यता के रूप में देखते हैं। वहाँ गाँव ग्रामीण सभ्यता आपको नहीं मिलती। मेरे bageshwar जनपद में आप देखेंगे तो हमारी एक जिला पंचायत की सीट जो होती है करीब बीस बाईस हज़ार आबादी की होती है। उनके यहाँ एक प्राइमरी स्कूल बीस बाईस हज़ार की आबादी पर होता है, उनके यहाँ एक जूनियर स्कूल बीस बाईस हज़ार की आबादी पर होता है, उनका एक चिकित्सालय जिसको मोहल्ला चिकित्सालय कहते हैं वो बीस बाईस हज़ार की आबादी पर होता है, ठीक है ना। और हमारे यहाँ हमारे यहाँ बाईस हज़ार की आबादी पर बाईस ग्राम पंचायतें होती हैं, और जिसमें अगर आप कपकोट की ग्राम पंचायतों को लें तो कपकोट की ग्राम पंचायतें एक छोटे ज़िले के बराबर की भूमि पर आती हैं, ठीक है ना। तो हम एकदम आंख बंद करके कह दें <clears throat> कि आप गोगिना के स्कूल को उतना महत्व, पाँच बच्चों के स्कूल को उतना महत्वपूर्ण कर देंगे, चार बच्चों के स्कूल को उतना नहीं। आम आदमी पार्टी के, आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में जो जीत दर्ज की वो एक क्राउड के बीच में की और एक विश्वास वहाँ की जनता को दिलाया।
इस बीच चर्चा ये भी हो रही है कि अब आम आदमी पार्टी जो है uttarakhand की तरफ रुख करेगी और उसको बहुत सारे लोग उम्मीद जो जिन दो दलों से छला हुआ अपने को महसूस करते हैं, कहते हैं, तो उस उस परिप्रेक्ष्य में उस क्या आम आदमी पार्टी को इधर आना चाहिए या जो लोग आ रहे हैं, इस बीच बताया जा रहा है कि उनका भ्रमण होगा, तो क्या आप क्या किस रूप में उसको कैसे देखते हैं?
अपने बीच में एक शब्द बोला, उम्मीद, बहुत बड़ा शब्द है उम्मीद। उम्मीद है जनता को। प्रश्न यह है कि आपके जो चेहरे हैं वो क्या उन उम्मीदों पर खरे उतर पाएंगे? आपने गौर किया होगा, पिछली बार जब आम आदमी पार्टी दिल्ली में जीती तो एक बार को बहुत सारे लोग दिल्ली से आए कि हम आम आदमी पार्टी हैं, हम आप हैं, हम आप हैं, हमारे साथ जुड़िए, और फिर चुनाव आने तक वो भूमिगत हो गए, चले गए। और आपने बाकायदा एक मैसेज दिया कि uttarakhand में हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, एक राजनीतिक दल देता है हम नहीं लड़ेंगे, तो जो लोग सब जुड़े हुए थे वो अपने आप को छला हुआ महसूस कर रहे हैं। एक चीज़। दूसरा, आप आएंगे, uttarakhand में आएंगे तो आपको कई सवाल मुंह बाई आपके सामने खड़े होंगे। पहला सवाल होगा पर्वतीय क्षेत्र का कि आप राजधानी के मसले पर आप क्या कहते हैं। दूसरा सवाल होगा आपकी आबकारी नीति क्या होगी। तीसरा सवाल आपका होगा कि आपके पानी की नीति क्या होगी। चौथा सवाल आपका होगा कि जल जंगल जमीन की नीति क्या होगी। पांचवा सवाल होगा कि बंदियों, देखिए आम आदमी पार्टी के मुखिया चुनाव जीतने के बाद हनुमान के मंदिर में जाते हैं और पहाड़ में सबसे बड़ी समस्या हनुमान जी के मंदिरों के कारण है।
तो ये तमाम सवाल आपके सामने होंगे। आप uttarakhand के लिए ये इसलिए पर्याप्त नहीं होगा क्योंकि वहाँ बाईस हज़ार की आबादी पर एक छोटा सा मोहल्ला होता है। हमारे यहाँ बाईस हज़ार की आबादी का मतलब पूरी का एक जिला पंचायत होता है।
नहीं, ये तो इसका मतलब ये कहा जाए कि मतलब आपका कहना ये है कि जो बाहर से लोग आने के बजाय स्थानीय तौर पर अगर लीडर ढूंढे जाएं तो शायद आपको लगता है कि आम आदमी पार्टी को स्पेस मिल जाएगा यहाँ पर।
मैं बिल्कुल आप देखिए देखिए जब तक आप जब तक आप स्थानीय लोग ही नहीं, स्थानों के चिर परिचित लोग जिन पर लोगों को भरोसा है, उनको अपने साथ नहीं जोड़ते हैं, हाँ, तब तक आप आएंगे तो सही, लेकिन क्योंकि आपने कहा उम्मीद, उम्मीद भी लोगों को होगी तो लेकिन लोग आपको तोलेंगे, टटोलेंगे, नापेंगे, हाँ, उस समय पर आप हल्के पड़ जाएंगे।
नहीं, uttarakhand में आप बीजेपी और congress की जो ताकत है या जो उनकी कमजोरी है के बीच में जगह बना पाएगी आम आदमी पार्टी?
मुझे लगता है नहीं, मुझे लगता है नहीं, क्योंकि आप पंजाब में नहीं बना पाए ना। शेष भारत में, दिल्ली के अतिरिक्त शेष भारत में आपने दो जगह प्रयोग किया, गोवा में प्रयोग किया, आप नहीं बना पाए, पंजाब में आपने प्रयोग किया, आप नहीं बना पाए। आप यहाँ स्थापित होंगे, आपकी कुछ सीटें आएंगी, ठीक है ना, लेकिन एकदम हम ये कहें कि सड़सठ सीटों पर आ जाएगी, इसलिए नहीं आएगी क्योंकि दिल्ली और शेष भारत के की राजनीति में, सामाजिक जीवन में, रहन सहन में फ़र्क है। दिल्ली रोजगार से लबालब भरा हुआ एक प्रांत है, जहाँ रोजगार की तलाश में मैं भी जाता हूँ, गोविंद सिंह रोजगार की तलाश में जाता है कि उसको वहाँ बर्तन मांजने के लिए रोजगार मिल जाएगा। पहाड़ में जो पहली डिमांड आपकी है वो रोजगार है।
दूसरा ये भी कहा जाए कि यहाँ के मतदाताओं का जो ट्रेंड रहा है, जो मतदाताओं का अपना रुझान रहा है, वो राष्ट्रीय दलों की तरफ ही रहा है, इस ऐसा आप कहने का आशय है आपका ऐसा?
नहीं, राष्ट्रीय दलों की तरफ आम आदमी पार्टी भी राष्ट्रीय दल के रूप में स्थापित है ना। आम आदमी पार्टी के संग जो
नहीं, खासकर जो पहले से जो राष्ट्रीय दल स्थापित दल हैं, जो भाजपा congress.
सीधे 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 देखिए कैडर वोट, कैडर वोट कहते हैं। पिछली बार हमें किसी को मालूम नहीं था bageshwar में congress का टिकट किसको मिल रहा है। जब टिकट मिला, प्रतिक्रियाएं भी हुई और बीस हज़ार वोट पड़ा उनको बिना मेहनत के बीस हज़ार। वो कौन सा वोट था? कैडर वोट था ना। बीजेपी congress का कैडर वोट
तो आप थे हमारे साथ आम आदमी पार्टी के पूर्व नेशनल काउंसिल के सदस्य, पूर्व सदस्य रमेश कृषक जी, जिनका अपना एक इतिहास रहा है, जन आंदोलन से जुड़े हुए रहे हैं।
रहे।
तो उन्होंने बेबाकी से अपनी राय रखी, राजनीतिक तौर पर वो uttarakhand के परिप्रेक्ष्य में किस तरीके से देखते हैं और आदमी आदमी पार्टी अगर यहाँ आना चाहती है तो उनका क्या दृष्टिकोण है, क्या वो राय रखते हैं। CCN news के लिए मैं सुरेश पांडे।